जैजपा के परद्वान महासचीफ दिगविदे सिंग चोडाला ने कहा है कि कॉंगरस नेता भुपेंदर सिंग हुड़ा और उनके बेटे दिपेंदर हुड़ा 2019 में की गई अपनी स्वार्थ की राजनिती पर परदा डालने का विफर पर्यास कर रहे है दिगविदे चोडाला ने कहा कि 2019 के लोगसवा चुनाव में सिरफ भुपेंदर सिंग हुड़ा ही महा गठबंदन का रोड़ा थे दिगविदे चोडाला ने कुछ प्रेस कटिंग भी तत्थे के आधार पर पेश किये दरसल बीते दिनों कुछ दिन पहले दिपेंदर हुड़ा ने बयान दिया था कि जज़बा ने कॉंगरस से गठबंदन के लिए कोई बाचित नहीं की थी जिस पर दिगविदे चोडाला ने गुरु गराम में प्रेस वारता कर कई आरोप लगाए दिगविदे चोडाला ने कहा कि ना सिरफ लोगसभा चुनाव में बलकि विधान सभा चुनाव में भी भुपेंदर हुड़ा ने अपने हितों को महत्तर दिया उन्होंने का कि कॉंगरस के शिर्ष नेतरतव के नेता गठबंदन के लिए राजी थे लेकिन भुपेंदर जिंग हुड़ा ही रोड़ा बने हुए थे भुपेंदर हुड़ा की दोटू गठबंदन को लेकर मेरी किसी से कोई मुलाकात नहीं हुई और पीछे उन्हें कहा वीडियो में कि मेरी कोई बात ही नहीं हुई अब ये कैसे संभव है बेटा जी कहते हैं कि दुशन्त की सभी शर्टे को मानने को तयार हो गए थे पूर्व हुड़ा पूरी तरह और उनके लाड़ले बेटे दिपंदर हुड़ा जी इसी बात में एक काम क्यों कर रहे हैं मुझे कहने कि आवशकता नहीं मुझे लगता है कि आप सब लोग वीडियो से ही समझ गये होंगे कि हमारा हमारी इंटेंट जो थी हमारी इंटेंशन जो थी वो पाक साफ थी हरियाना के हित के लिए थी जनता के हित के लिए थी अब जो क्योंकि इसमें तो आप लोग कहेंगे कि यह तो सारी बातें पब्लिक डोमेन में हैं इसमें तो कोई ज़्यादा सा खुलासे वाली बात नहीं हुई जो असली बात है जो से मुद्दे पर मैं आना चाहता हूँ वो है लोकसुबा चुनाव 2019 की बात जिसका जवाब वुपेंदर हुड़ा जी को देना ही पड़ेगा इससे वो बच नहीं सकता आम आदमी पार्टी जन्नाएक जन्ता पार्टी का पैक्ट हो गया था लगबग बातें तेह हो गई थी और महा गठबंदन मीडिया के लोग भली बाती परिशत हैं वो प्रत्यक्ष को परमान की आवशकता नहीं अब आप अगर घुमाएं पीछे Accepted Congress Plan for Alliance Formation This was महा गठबंदन Plan of Haryana